Gangs of filmistan producers ने लीक की चैट तो भड़की शिल्पा शिंदे। आइए जानते हैं कि आखिर क्या है उस लीक हुए चैट्स में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आपका BIG Headlines पर। शिल्पा शिंदे और Gangs of filmistan के मेकर्स के बीच तनातनी और भी बढ़ती जा रही है। शिल्पा ने हाल ही में मेकर्स पर यह आरोप लगाते हुए शो छोड़ दिया कि उन्हें जूनियर आर्टिस्ट की तरह ट्रीट किया जा रहा था और सभी 12 घंटे से भी ज़्यादा काम करवाया जा रहा था। हमारे सहयोगी आपको बता दें कि इस रिपोर्ट्स के मुताबिक यह साबित कर दिया है कि शिल्पा शिंदे ने यह भी कह दिया था कि उन्हें सुनील ग्रोवर के साथ काम करने में परेशानी है और यह बाद में उन्होंने शो मेकर्स को बताई थी। फिर भी आपको बता दें कि उन्हें यह बात नहीं बताई गई। फिलहाल आपको बता दें कि हाल ही में शो की प्रोड्यूसर्स प्रीति और नीति सिमोस ने शिल्पा के साथ वाले व्हाट्सएप चैट लीक कर दिए थे, जिसके बाद शिल्पा शिंदे और भी भड़क गई और अब शिल्पा ने प्रीति सिमोस के साथ व्हाट्सएप पर हुई बातचीत के स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं और कहा है कि उन्हें शर्म आनी चाहिए कि उन्होंने ऐसी हरकत की है, जबकि उन्होंने यह बात क्लियर कर दिया था कि वह ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है काम करने में, लेकिन उसके बाद भी उनके साथ इस तरीके की हरकतें हो रही हैं। वहीं आपको बता दें कि चैट शेयर करने पर शिल्पा ने प्रीति पर आरोप लगाया है कि उन्होंने उनके जवाब छिपाकर मीडिया को सारे स्क्रीनशॉट लीक कर दिए हैं। साथ ही उन्होंने लिखा, the pot calling the kettle black, तवा हांडी को काला बताता है, यह तुम्हें एकदम सूट करता है डियर प्रीति और नीति सिमोस। कुछ तो शर्म आनी चाहिए प्रीति और नीति। स्क्रीनशॉट नहीं डालने को बोल रही और फिर खुद व्हाट्सएप की चैट मेरे रिप्लाई छिपाकर मीडिया को दे रही हो। अभी क्या मैं पूरी स्क्रिप्ट पोस्ट कर दूं? मैंने सिर्फ अभी फ्रंट पेज पोस्ट किया है। एक बार साफ तौर पर अपनी बात बताने के बाद मैं तुम्हारे प्रति जवाबदेह नहीं हूँ। मेरी ना का मतलब ना होता है। तो इस अंदाज में शिल्पा शिंदे ने साफ कर दिया है प्रीति और नीति सिमोस को कि वह क्या करना चाहती है। उन्होंने ना उन्होंने ना कर दिया है। शिल्पा ने आगे लिखा है, दूध का दूध पानी का पानी अभी हो गया है, इसलिए झूठ फैलाना बंद करो। असलियत सामने आ गई तो मिर्ची लगी क्या। अभी फोन कॉल्स भी हैं जहां मैंने तुमको यानी प्रीति सिमोस साफ साफ बोला है कि तुम मुझे सुनील ग्रोवर जी के साथ काम नहीं करना है, वो भी डाल दूं क्या? तो उन्होंने साफ तौर पर यह कह दिया है। उन्होंने पहले ही परेशानी बताई थी कि वह सुनील ग्रोवर के साथ काम नहीं करना चाहती हैं, लेकिन यह बात सुनील को बताई नहीं गई थी, जिसके बाद यह आगे और भी बढ़ने लगी। अगर बात को आगे नहीं बढ़ाना चाहती हो तो बेहतर है कि अपनी घटिया स्क्रिप्ट पर फोकस करो और सिर्फ अपने काम से मतलब रखो। ऑल द बेस्ट. इससे पहले शिल्पा शिंदे ने उस मेल का स्क्रीनशॉट भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया, जिसमें उन्होंने बताया कि अपनी शिकायतों के साथ उन्हें उन्होंने प्रीति और नीति सिमोस को अप्रोच किया था। लगता है बात अब काफी आगे बढ़ गई है। देखना यह होगा कि इस पूरे मामले पर खुद सुनील ग्रोवर का भी क्या कहना है। आप भी बताएं कि आपको क्या लगता है इस पूरे मामले को लेकर, और तमाम बॉलीवुड खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ।